हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप PULL BACK के बेसिस पे PROFIT बना सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे आप PULL BACK को IDENTIFY कर सकते हैं, यानी सबसे पहले हम इसके आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस पे आएंगे और उसके बाद हम PULL BACK के बेसिस पे कैसे ट्रेड ले सकते हैं। ये दो चीज़ सीखने के बाद हम देखेंगे कि जो हम ट्रेड ले रहे हैं उस ट्रेड को हम प्रॉफिटेबल कैसे बना सकते हैं, यानी PULL BACK के बेसिस पे हम PROFIT कैसे बना सकते हैं। इन सब पॉइंट के ऊपर हम डिटेल से इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि PULL BACK होता क्या है और उसको हम IDENTIFY कैसे करेंगे। इसके बाद हम चार्ट पे भी आएंगे। तो सबसे पहले ये आपका अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड दोनों में देखने को मिल सकता है PULL BACK। सबसे पहले हम अप ट्रेंड की बात करते हैं। देखिए प्राइस आपका नीचे से अप साइड की तरफ जा रहा है, ये नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है। अब उसके बाद यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया। अब जब प्राइस नीचे गिर रहा है तो हमें समझ में नहीं आ रहा है कि आपका रिवर्सल है या फिर PULL BACK है। हमें PULL BACK का पता कब चलेगा, हम इसको पूरा नीचे गिरने देंगे और इसको अपना बॉटम फॉर्मेशन या फिर लो फॉर्मेशन करने देंगे। जब ये आपका लो फॉर्मेशन कर लेगा उसके बाद जब ये आपका थोड़ा बहुत अपसाइड मूव दिखाएगा, यानी जैसे इस लेवल करीब आएगा, तो फिर हम एनालाइज करेंगे कि जहां पे लो फॉर्मेशन किया है इसके करीब प्रीवियसली कुछ है क्या, आइदर सपोर्ट लेवल है या फिर रेजिस्टेंस लेवल है या फिर कोई पाइवट पॉइंट है या फिर कोई फिबोनाची लेवल है। इन सब में से कुछ भी एक लेवल जनरली हमें देखने को मिलता है। मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ये सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ पे इन सब में से कुछ भी देखने को मिलेगा तो हम क्या करेंगे, हम इसको as a pull back count करेंगे, यानी ये हमारा PULL BACK होगा। अगर ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो इसको हम as a pull back treat नहीं करेंगे और इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं कर सकते हैं। जब ट्रेड ही नहीं लेंगे तो PROFIT बनाने का सवाल ही नहीं उठता है। तो अगर इस सब में से कुछ भी है तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो पहले से मोमेंटम था अपसाइड की तरफ, इसी मोमेंटम को कंटिन्यू करते हुए यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। पहला टारगेट प्राइस ये होगा, दूसरा टारगेट प्रीवियस जो स्विंग हाई होगा। इस तरीके से हम ग्रेजुअल अपसाइड मूव यानी नेक्स्ट टारगेट के लिए कंटिन्यू अपसाइड की तरफ जा सकते हैं, यानी तो यहाँ पे आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहला चीज समझ में आ गया कि यहाँ पे आपको बॉटम फॉर्मेशन पहले से प्रिज्यूम नहीं करना है और अर्ली प्ले नहीं करना है, बॉटम फॉर्मेशन यानी लो फॉर्मेशन होने देना। और इसके बाद जब यहाँ से ये आपका वापस से अपसाइड मूव दिखाना स्टार्ट करे, वापस से प्राइस आपका मोमेंटम दिखाना स्टार्ट करे, तब आपको यहाँ पे एंट्री लेना, अर्ली एंट्री नहीं लेना। अगर आप अर्ली एंट्री लेंगे तो यहाँ पे आप आसानी से TRAP में फंस सकते हैं। तो अपसाइड मूव में किस तरह से PULL BACK आएगा और किस तरीके से इसको प्ले करना समझ में आ गया। हम चार्ट पे भी चल के लाइव में भी समझेंगे, लेकिन अभी यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना। अब देखिए, अगर बाई चांस प्राइस आपका ऊपर से नीचे गिरा तो यहाँ पे हमें PULL BACK देखने को मिल सकता है। देख सकते हैं प्राइस आपका ऊपर से नीचे गिर रहा। अब क्या किया, यहाँ से प्राइस आपका वापस से ऊपर जाने लग गया, यानी इस तरीके से प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया। अब यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे ये अपना हाई फॉर्म किया, यानी यहाँ पे अपना ये टॉप फॉर्मेशन किया। तो जब ये टॉप फॉर्मेशन किया तो हमें आइडिया नहीं है कि हमारा PULL BACK है या फिर नहीं है। PULL BACK का आइडिया हमें कब मिलेगा, हम वेट करेंगे, देखेंगे कि प्राइस आपका वापस से नीचे गिरना स्टार्ट हुआ। तो जब प्राइस आपका इस लेवल करीब आएगा तो यहाँ पे हम बहुत जल्द एनालिसिस करेंगे, ये जो हाई है इसके करीब क्या कुछ कोई सपोर्ट लेवल है, रेजिस्टेंस लेवल है, कोई फिबोनाची लेवल है या फिर पाइवट पॉइंट है, इन सब में से कोई है तो ये आपका PULL BACK हो सकता है। अगर नहीं है तो फिर यहाँ पे हम कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि हमारा PULL BACK नहीं होगा, इस पे हम भरोसा नहीं कर सकते हैं। अगर इन सब में से कुछ मिल रहा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और किस तरफ एंट्री लेंगे, सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे PULL BACK को प्ले कर सकते हैं, PULL BACK से PROFIT बना सकते हैं। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसको वहाँ पे और डिटेल तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका किसका है, टीसीएस का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे हम डेली चार्ट ही क्यों ले रहे हैं और आपको भी यहाँ पे डेली चार्ट ही लेना है, क्योंकि डेली चार्ट में कैंडल का मैच्योरिटी काफ़ी ज़्यादा होता है और वहाँ पे हमें मैच्योर PULL BACK दिखाएगा। अगर हम लोअर टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो कैंडल मैच्योरिटी कम होगा और वहाँ पे हमें कई बार फॉल्स PULL BACK भी दिखा सकता है जिसमें हम TRAP में फंस सकते हैं। इसलिए जब भी आपको PULL BACK या फिर रिवर्सल IDENTIFY करना है तो आप डेली टाइम फ्रेम से IDENTIFY करो। यहाँ पे IDENTIFY करने के बाद आप ट्रेड सेटअप अपना आवरली चार्ट, 30 मिनट चार्ट, 5 मिनट, 15 मिनट के हिसाब से सेट कर सकते हो। लेकिन जब भी आपको कोई क्रूशियल चीज़ IDENTIFY करना PULL BACK या फिर रिवर्सल, तो उसके लिए आपको डेली टाइम फ्रेम ही यूज करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा, प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा है, तो यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना है। अब यहाँ से क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट किया। तो जब ये ऊपर जा रहा तो मुझे यहाँ पे कुछ भी आइडिया नहीं है कि आपका PULL BACK है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे, क्या वेट करेंगे, इसको टॉप फॉर्मेशन का वेट करेंगे, टॉप इसको बनाने देंगे, इसका हाई फॉर्म करने देंगे। तो प्राइस यहाँ पे ऊपर गया और यहाँ पे ये अपना हाई फॉर्मेशन किया है, यानी यहाँ पे ये टॉप बनाया है। अब यहाँ पे भी हम अर्ली प्ले नहीं करेंगे, हमें पता नहीं कि यहीं पे टॉप बनाया है कि इससे ऊपर और जा सकता है। तो उसके लिए क्या होगा, हम थोड़ा नीचे आने का वेट करेंगे। अब जब प्राइस यहाँ से नीचे आ जाएगा, इस लेवल करीब आएगा, तो हम देखेंगे कि जहाँ पे ये टॉप फॉर्मेशन किया है उससे पहले कुछ है क्या। देख सकते हैं यहाँ पे एक पॉइंट बनता है, यहाँ पे पॉइंट बनता है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे, मतलब ये पहले से ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में रेगुलरली बेसिस पे काम कर रहा है। और रिसेंट टाइम्स यहाँ पे जो बात करें तो यहाँ पे ये आपका एज अ रेसिस्टेंस काम कर रहा है। तो यहाँ पे कोई एक क्रूशियल लेवल होना चाहिए, वो है यहाँ पे हमारा क्या बन गया, रेजिस्टेंस लेवल पहले से ही बना हुआ है। देख सकते हैं प्राइस नीचे आया, यहाँ पे भी इसको ब्रेक नहीं कर पाया, तो क्रूशियल लेवल को टच किया और वहां से नीचे आना स्टार्ट किया है। तो अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमें कंफर्मेशन मिलेगा कि ये आपका PULL BACK है। अब इस PULL BACK को हम ट्रेड कैसे करेंगे, PROFIT कैसे बनाएंगे, उस पॉइंट पे हमें सोचना है। तो हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर लेवल पे हम यहाँ पे एंट्री लेंगे और एंट्री किस तरफ होगा, सेल साइड की तरफ होगा। ये स्टॉक्स एफ एन ओ में अवेलेबल है, तो आप आसानी से सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहो तो पुट ऑप्शंस भी बाइंग कर सकते हो अगर आप ऑप्शंस बाइंग करते हो तो। स्टॉप लॉस जो ये आपका PULL BACK पॉइंट है, यही आपका एसएल के रूप में काम करेगा, यानी यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस भी छोटा होगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो जहां से ही अपसाइड मूव दिखाया, ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। यहाँ पे इसको थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। देखिए एंट्री हम लेंगे इस पॉइंट पे, ये छोटा सा मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस ये होगा। तो देख सकते हैं टारगेट प्राइस मेरा इतना बिग है और जो एसएल है वो काफ़ी छोटा सा, मतलब यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो भी काफ़ी हद तक मेरे फेवर में ही मूव कर रहा, मेरे फेवर में ही दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम आसानी से ट्रेड ले सकते हैं फॉर दिस टारगेट प्राइस। और उसके बाद ये आसानी से मेरे टारगेट प्राइस को देख सकते हैं हिट कर दिया है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लिया, टारगेट प्राइस हिट हो गया। तो यहाँ पे मुझे अच्छा खासा PROFIT मिला है। अब लोग दिक्कत कहाँ पे करते हैं और इसके बेसिस पे लोगों को लॉस होता क्यों है? अब जरूरी नहीं कि हर बार यहाँ पे आपको PROFIT होगा, कई बार आप यहाँ पे क्या करेगा, आपका स्टॉप लॉस भी हिट करेगा। तो इसका एक्यूरेसी लेवल भी आप लगभग 70% करीब रख सकते हैं, यानी अगर आप यहाँ पे 10 ट्रेड लेते हैं तो आपको 7 में PROFIT मिल सकता है, लेकिन 3 ट्रेड में आपको नुकसान भी हो सकता है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि कोई भी STRATEGY 100% सटीक नहीं होता है। लेकिन अब लोग यहाँ पे गलती कहाँ पे करते हैं, जैसे ही प्राइस यहाँ पे आया या फिर हमने पहले से ही देख लिया कि यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पे आते ही क्या कर देते हैं, वो डायरेक्टली सेल साइड की तरफ चले जाते हैं। वो रिवर्सल का इंतजार नहीं करते, वो PULL BACK का इंतजार नहीं करते, वो मार्केट को नीचे आने का इंतजार नहीं करते हैं।
तो आपको यहाँ पे नीचे आने का इंतजार करना पड़ेगा। जब ये हाई फॉर्म करके प्राइस वापस से जो ये डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर दिया, तब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और तब यहाँ पे हम अपना छोटा सा एसएल रख के टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे। उससे पहले नहीं करना, अर्ली प्ले करोगे तो TRAP में फंस सकते हो। सिमिलरली देखिए यहाँ पे भी क्या हुआ, अब जो हमारा था यहाँ पे भी प्राइस वापस से नीचे आया, यहाँ पे भी फिर ऊपर जाने लग गया। अब यहाँ पे ये अपना हाई फॉर्म किया है और टॉप फॉर्म किया है। तो हम देखते हैं इस लेवल पहले कुछ क्या था। यहाँ पे अगर हम लाइन ड्रॉ करें तो देख सकते हैं यहाँ पे भी क्रूशियल पॉइंट था, यहाँ पे भी क्रूशियल पॉइंट था, और पीछे आते हैं तो यहाँ पे भी आपका एक सपोर्ट के रूप में काम करा था। ये आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस कई बार बना है ये लेवल, तो क्रूशियल लेवल पहले से ही है। जनरली आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल भी देखने को मिलेगा, और अगर आप फिबोनाची और पाइवट पॉइंट यूज करते हैं तो कई बार वो लेवल भी देखने को मिल जाएगा। तो वापस से यहाँ पे जो ये डायरेक्शन है इसी डायरेक्शन में आना शुरू किया, तो इस लेवल करीब क्या करेंगे, यहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिल जाएगा कि हमारा क्या है, PULL BACK है, और फिर इस PULL BACK को हम ट्रेड करेंगे, PROFIT बनाएंगे। यहाँ पे हम एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। अब जो हमारा टारगेट प्राइस बनेगा, ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा टारगेट प्राइस बनेगा, जिसको आसानी से इसने हिट कर दिया। यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और ये पॉइंट मेरा एसएल हो जाएगा। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे भी एसएल छोटा सा है और टारगेट प्राइस अभी भी उससे काफ़ी बिग है, यानी रिस्क रिवॉर्ड इससे भी काफ़ी हद तक मेरे फेवर में ही यहाँ पे ट्रेड करा। तो इस तरीके से आप PULL BACK को IDENTIFY करते हुए आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। अब हम यहाँ पे आ गए रिलायंस के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। उससे पहले एक और कंफ्यूजन जनरली लोगों को रहता है, वो भी मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग रहा है, लेकिन रिवर्सल और PULL BACK जनरली लोग इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं कि रिवर्सल हमें कब देखने को मिलता है, PULL BACK कब देखने को मिलता है। इसके ऊपर हम डिटेल वीडियो भी बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे छोटा सा जो कॉन्सेप्ट है वो मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है और इससे पहले देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एक सपोर्ट लेवल था। अगर इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट करते हुए प्राइस यहाँ से वापस से ऊपर लौट जाता है, या फिर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी आके वापस ऊपर लौट जाता है, तो ये क्या कहलाएगा, ये आपका PULL BACK कहलाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं करता है, इसको ब्रेक करते हुए नीचे आ जाता है, जैसा कि यहाँ पे देखने को मिला, इसको ब्रेक करते हुए नीचे आया, तो जैसे इसको ब्रेक किया तो ये आपका PULL BACK नहीं कहलाएगा, ये आपका रिवर्सल कहला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टॉप फॉर्म किया है और पूरा पूरा ट्रेंड आपका चेंज हुआ है। तो यहाँ पे चेंज ऑफ ट्रेंड होगा, PULL BACK नहीं कहलाएगा। फिर यहाँ पे भी रुक सकता था लेकिन यहाँ पे भी नहीं रुका, फिर यहाँ पे रुका है, तो ये पूरा का पूरा ट्रेंड चेंज किया, पूरा का पूरा रिवर्सल दिखाया, ये PULL BACK नहीं है। PULL BACK छोटा सा देखने को मिलता है, लिमिटेड अपसाइड मूव या डाउनसाइड मूव देखने को मिलता है, और PULL BACK में हमें कोई भी ट्रेड नहीं लेना। जनरली लोग क्या करते हैं, PULL BACK में ही ट्रेड लेना स्टार्ट कर देते हैं, उसको रिवर्सल समझ के, और वहीं पे वो लोग TRAP हो जाते हैं। तो हमें कंफर्मेशन के लिए कोई क्रूशियल लेवल ब्रेक होने का वेट करना पड़ेगा। कोई क्रूशियल लेवल को रिस्पेक्ट किया, PULL BACK है, नहीं किया तो वो आपका रिवर्सल है। यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया, अब ऊपर से नीचे आना स्टार्ट किया और यहाँ पे ये आपका रुका है। तो इससे पहले देख लेंगे यहाँ पे आपका एक क्रूशियल लेवल है जो कि आपका रेगुलर बेसिस पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था और यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट किया है। जब ऊपर जाना स्टार्ट किया है तो हम क्या समझेंगे, ये आपका क्या है, PULL BACK है। और PULL BACK किसी भी तरफ हो सकता है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये जो पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, छोटा सा एसएल है, टारगेट प्राइस आपका जो भी मिनिमम होगा ये लेवल होगा। तो यहाँ पे भी जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है काफ़ी हद तक मेरे फेवर में है। और उसके बाद अगला टारगेट प्राइस मेरा ये लेवल हो जाएगा, फिर अगला टारगेट प्राइस मेरा ये लेवल हो जाएगा और फिर नेक्स्ट टारगेट प्राइस ये लेवल हो जाएगा। तो मल्टीपल टाइम्स मेरे टारगेट को हिट किया, लगभग दो तीन टारगेट को हिट कर दिया, सिर्फ एक टारगेट मेरा रह गया था। तो यहाँ पे आसानी से आप बिग PROFIT बना सकते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल करते हुए आप मैक्सिमम PROFIT डिराइव कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे भी देखिए प्राइस आपका नीचे से ऊपर जा रहा और यहाँ पे आपका फिर छोटा सा गिरावट दिखाया। अब गिरावट यहीं पे आके रुक गया, फिर यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया। तो इस पॉइंट पे देखेंगे पहले कुछ है कि नहीं, देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, यहाँ पे रेजिस्टेंस सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था, फिर यहाँ पे हमारा सपोर्ट लेवल था। तो ये जो लेवल है काफ़ी क्रूशियल लेवल है, मल्टीपल टाइम सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। तो that means to यहाँ से प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट किया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे और यहाँ पे एंट्री किस तरफ होगा, बाई साइड की तरफ होगा। और ये मेरा पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। पहला टारगेट प्राइस ये, दूसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो ये हो जाएगा, जिसको आसानी से इसने हिट कर दिया। अब देखिए अब वापस से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया। अब ये जो प्राइस नीचे गिर रहा है ये हमारा PULL BACK है या फिर रिवर्सल, इसको कैसे IDENTIFY करेंगे। तो क्रूशियल पॉइंट क्या है, देखिए ये पॉइंट है मेरा क्रूशियल, इसी करीब आया है और यहीं से ये रुकना स्टार्ट कर दिया, इसके नीचे नहीं जा रहा। तो अगर ये यहां से ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया that means तो ये क्या कहलाएगा, ये हमारा PULL BACK कहलाएगा। लेकिन अगर इसको ब्रेक करके ये और कंटिन्यू नीचे की तरफ जा रहा है तो इसको हम लोग आसानी से रिवर्सल बोल सकते हैं। यहाँ पे टॉप फॉर्मेशन करके ट्रेंड पूरा चेंज किया और रिवर्सल दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप PULL BACK रिवर्सल में डिफरेंस भी IDENTIFY कर सकते हैं और यहाँ पे आप इसको प्ले करके हुए ट्रेड भी ले सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है काफ़ी सिंपल कॉन्सेप्ट है, समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि इस तरह के वीडियो जब भी हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।